आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि NEET एप्लीकेशन फॉर्म के कौन-कौन सा इन्फॉर्मेशन आप COUNSELING Registration के टाइम में चेंज कर सकते हो, अलग फिल कर सकते हो। मैं Anurag Kushwaha, B M S student, N I jaipur, Rajasthan. अगर किसी स्टूडेंट का एजुकेशनल डिटेल यानी कि जो NEET के एप्लीकेशन फॉर्म कर, फिल करते हैं तो उसमें आपको टेंथ ट्वेल्थ का सब कुछ डिटेल भरना पड़ता है। अगर उसमें कुछ मिस्टेक हो गया है तो आप अपने अपना जो सर्टिफिकेट है उसके अकॉर्डिंग आप NEET COUNSELING में चेंज कर सकते हो, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन आपके सर्टिफिकेट में करेक्ट होनी चाहिए, वो सभी डॉक्यूमेंट में सेम होने चाहिए। सेकेंड है ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हो। अगर किसी का मिस्टेक हो गया है, हो सकता है कि वो मोबाइल नंबर भूल गया हो या ईमेल आईडी गलत डाल दिया हो तो ओटीपी नहीं आएगा, इसलिए आप COUNSELING Registration के टाइम में चेंज कर सकते हो। ये तीन चीज़ हैं, एजुकेशनल डिटेल, फिर आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर। इसके अलावा आप कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हो, क्योंकि आपको सब कुछ जो भी NEET में डाले हो अपना information, फिर आपका COUNSELING में सब कुछ मैच कराई जाएगी आपके डॉक्यूमेंट से। तो कोई भी अगर प्रॉब्लम होगी, कोई भी अगर अलग होगा तो आपको प्रॉब्लम आएगी, एडमिशन नहीं हो पाएगा। कुछ COUNSELING से रिलेटेड आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। फर्स्ट इंपॉर्टेंट बात है कि अगर जब आप सिक्योरिटी मनी पे करना COUNSELING की, तो आप अपने अकाउंट या अपने फैमिली मेम्बर का अकाउंट से पे करना, क्योंकि अगर आपको कॉलेज नहीं अलॉट होता है या आपको कॉलेज में आपने एडमिशन ले लिया अलॉटेड कॉलेज में, तो जो मनी रिटर्न होगी वो उस अकाउंट में होगी जिस अकाउंट से वो पेड हुआ था। यानी कि अगर आपने साइबर कैफ़े से कराया है, करा रहे हो, या किसी काउंसलर से काउंसलर से करा रहे हो, तो आप क्या करना कि उस जो सिक्योरिटी मनी है आप खुद फिल करना, क्योंकि अगर आपने उसके द्वारा फिल कराया फिर वो जो रिटर्न मनी होगी उनके अकाउंट में चला जाएगा। इसलिए सिक्योरिटी मनी खुद के अकाउंट या खुद के फैमिली मेम्बर का जो अगर कोई बैंक अकाउंट है उससे ही पेमेंट करना। सेकेंड इंपॉर्टेंट बात है कि COUNSELING में अगर आपको चॉइस फिलिंग के ऑर्डर नहीं पता है, नहीं आती है आपको COUNSELING फर्स्ट बार करा रहे हो, तो आप किसी मतलब कई बार ऐसा होता है कि आप मतलब जिस कॉलेज के लिए आप डिज़र्व करते हो वो नहीं मिल पाता है ड्यू टू चॉइस फिलिंग। इसलिए अगर आपको नहीं आता है तो आप किसी काउंसलर का हेल्प ले सकते हो, या जिसको ऑनलाइन COUNSELING के बारे में पता है उसका हेल्प ज़रूर लेना। अंत में आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, SHARE कर देना, और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न हो इस वीडियो से रिलेटेड या COUNSELING से रिलेटेड तो आप मेरे को Instagram पे या यूट्यूब पे कमेंट्स करके पूछ लेना। Thanks for watching till then, thank you so much.